नमस्कार, कलीसियाई समाचारों में आप सभी का स्वागत है। आज के कलीसियाई समाचार इस प्रकार हैं। कोलकाता महाधर्म प्रांत द्वारा ऑनलाइन धर्म शिक्षा। कोलकाता के महाधर्माध्यक्ष ने फेथ चैट पहल को प्रोत्साहन दिया, जिससे कि बच्चों और युवाओं को ऑनलाइन धर्म शिक्षा दी जा सके। धर्म प्रांत ने फेसबुक में इसकी जानकारी देते हुए कहा गया कि इसका निर्माण कोरोना वायरस द्वारा उत्पन्न इस कठिन समय में बच्चों के विश्वास को पोषित करना है। इस पहल से अधिकतर उन बच्चों को फायदा हो रहा है जो प्रथम परम प्रसाद की तैयारी कर रहे हैं, युवा जो दृढ़ीकरण संस्कार की तैयारी कर रहे हैं एवं दूसरे युवा जो इसमें भाग लेना चाहते हैं। धर्म शिक्षा की ऑनलाइन क्लासेस 10 जुलाई को शुरू होगी और 27 सितंबर तक जारी रहेगी। यरूशलेम में ईसाई विरासत की सुरक्षा हेतु आह्वान। यरूशलेम में कलीसियाई अधिकारियों ने इजराइल सरकार से ऐतिहासिक शहर में ईसाई धरोहर की अखंडता, पवित्र स्थलों और यरूशलेम में ईसाई निवासियों के अधिकारों की रक्षा का आह्वान किया। पवित्र आत्मा की शक्ति बुरी शक्तियों को झुकाती है, संत पापा। 6 जुलाई को कैथोलिक कलीसिया इटली की शहीद और कुंवारी संत मरिया गोरेती का पर्व मनाती है, जो अपने विश्वास में अटल रही। इस दिन संत पापा ने सभी विश्वासियों को पाप, बुरी शक्तियों से दूर और ईश्वर के प्रेम के अधीन रहने हेतु प्रेरित किया। अपने संदेश में उन्होंने लिखा, विश्वास हमें इस दुनिया के मार्ग पर यीशु के साथ चलने के लिए सुनिश्चित करता है। लेम्पेडुसा यात्रा की 7वीं वर्षगांठ पर संत पापा का ट्वीट संदेश। 8 जुलाई 2013 को संत पापा फ्रांसिस ने रोम के बाहर इतालवी द्वीप लैम्पेडुसा की पहली आधिकारिक यात्रा की थी। उस समय सिसिलिया के तट से दूर अफ्रीका महाद्वीप की यात्रा करने वाले प्रवासियों का एक विशाल समूह देखने को मिलता था, जो एक छोटी नाव द्वारा इटली होते हुए यूरोप के देशों में प्रवेश करने का प्रयास कर रहे थे। संदेश में उन्होंने लिखा, लैम्पेडुसा द्वीप की मेरी पहली प्रेरित यात्रा की वर्षगांठ पर हम प्रार्थना करें कि हम यीशु के चेहरे को उन लोगों में खोज सकें जो अपनी मातृभूमि से भागने को मजबूर हैं, क्योंकि दुनिया में अन्याय और पीड़ा जारी है। कोरोना के बीच अच्छी खबर, लाइलाज बीमारी एड्स की दवा मिलने का दावा किया गया है। साओ पाउलो के फेडरल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ता के मुताबिक दवाओं के एक मिश्रण के इस्तेमाल से ब्राजील का एक शख्स एड्स के वायरस से मुक्त हो गया।
शोधकर्ता के मुताबिक एचआईवी पीड़ित को कई तरह के एंटीवायरल दवाओं और निकोटिमाइड ड्रग का कॉम्बिनेशन दिया गया। यूनिवर्सिटी में कहा गया है कि गोपनीयता कानून की वजह से मरीज का नाम सार्वजनिक नहीं कर सकते हैं, लेकिन विश्व स्वास्थ्य संगठन को जल्द इसकी जानकारी दी जाएगी। अब हर रविवार पूर्ण रूप से होगा लॉकडाउन। मध्य प्रदेश सरकार ने कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए अब हर रविवार को पूर्ण रूप से लॉकडाउन करने का फैसला किया है। मध्य प्रदेश में अनलॉक लगने के बाद से कोरोना संक्रमण के नए मामलों में बेतहाशा वृद्धि हुई है। कोरोना संक्रमण की इस वृद्धि को देखते हुए राज्य सरकार ने तय किया है कि रविवार को पूरे प्रदेश में लॉकडाउन रखा जाएगा। साथ ही सभी जिलों को भी पूर्ण रूप से बंद रखने का निर्देश जारी कर दिया गया है। अब सप्ताह के छह दिन अनलॉक रहेगा एवं रविवार को पूर्ण रूप से लॉकडाउन रहेगा। इसी प्रकार आज के मुख्य समाचार समाप्त हुए। नमस्कार।